Alright friends, Radhe Radhe. So today we are starting chapter number आपका सिक्स एंड एट। ओके, इसको बोलते हैं प्राइसिंग डिसीजन। एक आपका है प्राइसिंग डिसीजन और दूसरा है डिविजनल ट्रांसफर प्राइस, बराबर। लेकिन मैं ये टॉपिक को ना कंबाइन करके आपको सिखाता हूँ, क्योंकि कंबाइन करके अगर अपन सीखेंगे तो एकदम लॉजिकली आपको पूरा चैप्टर एकदम हंड्रेड परसेंट आपसे क्लियर हो जाएगा, राइट। तो आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं this is your chapter number six to eight and six and eight pricing decision with divisional transfer pricing. Okay, अब आप जरा देखिए कि जैसे suppose you take the example कि आपके पास ये दो डिवीजन है, ये आपका है डिवीजन वन। डिवीजन वन में आप प्रोसेस करते हैं <clears throat> suppose milk. मैंने आपको क्या बताया, कभी भी कोई भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, if you are learning any topic, पहले आप समझिए what is topic itself and second what is the importance of this topic in day to day life. एक पहली बात आपका टॉपिक क्या है एंड दूसरी बात उसका डे टू डे लाइफ में उसका यूज क्या है। अगर आपको डे टू डे लाइफ से अगर आप यूज करके करोगे तो आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। यही चैप्टर आपका परफॉर्मेंस एनालिसिस में भी आता है। डिविजनल जो है आपका, डिविजनल जो मैनेजर है उनकी परफॉर्मेंस को चेक करने के लिए मैं आपको कराया था R O I, R I, ये सब कराए थे ना आपको, R O I, R I, return on investment, then residual income, E V A, economic value added, economic value added, ये सब परफॉर्मेंस एनालिसिस में जो आपके चैप्टर्स थे करके ना। तो यहाँ पे वही परफॉर्मेंस एनालिसिस है। डिवीजन वन है, डिवीजन वन मिल्क को प्रोसेस करता है और मिल्क को प्रोसेस करने के बाद उसको मिलता है suppose butter milk and suppose butter, बराबर। सपोज आपका जॉइंट कॉस्ट है, joint cost for suppose say milk ten thousand, suppose labour ten thousand and suppose overhead ten thousand and मिलके आपका total thirty thousand. Okay, butter milk का सपोज रियलाइजेबल वैल्यू जीरो है, it means आपका कॉस्ट ऑफ बटर हो जाएगा सपोज से थर्टी थाउजेंड। अब यहाँ पे आपका है डिवीजन टू। ये डिवीजन टू क्या करता है, इसको प्रोसेस करता है। प्रोसेस करने के बाद there is a normal loss और there is a प्योर घी, बराबर है। कॉस्ट है इसका, फर्दर कॉस्ट आपको है सपोज से थर्टी थाउजेंड, तो टोटल कॉस्ट आपका क्या हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। नॉर्मल लॉस का रियलाइजेशन जीरो, तो cost of this is suppose से सिक्सटी थाउजेंड। और इसका जो सेल्स वैल्यू है, इसका जो सेल्स वैल्यू है वो सेल्स वैल्यू है से सेवेंटी फाइव थाउजेंड। आपका जो सेल्स वैल्यू है इसका वो कितना है, सेल्स वैल्यू है आपका seventy five thousand. This is your division one. Division one में प्रोसेज ऑफ मिल्क, उसका जॉइंट कॉस्ट है milk ten thousand, labour ten thousand, overhead ten thousand, total thirty thousand. Butter milk, butter milk से अपने को जीरो मिल रहा है, बटर बटर का cost thirty thousand, further cost sixty thousand. Division two, normal loss realisation zero और आपको प्योर घी मिल रहा है, सेल्स वैल्यू है उसका सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अगर आपकी कंपनी एज ए होल है, अगर आपको डिविजनल मैनेजर का परफॉर्मेंस एनालाइज नहीं करना है, आपकी कंपनी एज ए होल है, बराबर, तो आपका क्या हो जाएगा कि what is your selling sales value, आपका सेल्स वैल्यू है सपोज से सेवेंटी फाइव थाउजेंड और आपका कॉस्ट है, कॉस्ट आपका है से सिक्सटी थाउजेंड, बराबर। तो आपका प्रॉफिट हो जाएगा, सपोज आपका प्रॉफिट हो जाएगा is a fifteen thousand. आपका प्रॉफिट क्या हो जाएगा सपोज से फिफ्टीन थाउजेंड, आपका प्रॉफिट क्या हो जाएगा fifteen thousand. Sales value, sales value आपका सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, कॉस्ट आपका सिक्सटी थाउजेंड है, तो आपका प्रॉफिट, आपका प्रॉफिट कितना हो जाएगा सपोज फिफ्टीन थाउजेंड। तो अगर आपने टॉपिक कर लिया है परफॉर्मेंस इवेल्युएशन तो ठीक है, नहीं तो आएगा तो वहां पे वहां पे क्या होता है कि अपने को डिविजनल मैनेजर का भी, डिविजनल मैनेजर का परफॉर्मेंस को एनालाइज करना कि मतलब out of this fifteen thousand how much is the profit because of division one and how much is the profit because of division two. उनका जो परफॉर्मेंस एनालिसिस है, उनका जो परफॉर्मेंस एनालिसिस है वो इसके ऊपर ही बेस है, उनका जो प्रॉफिट का एनालिसिस है वो इसके ऊपर बेस्ड है, उनको जो बोनस मिलेगा, उनको जो इंक्रीमेंट मिलेगा वो किसके ऊपर मिलेगा, ऑन परफॉर्मेंस एनालिसिस। तो यहाँ पे जब उनको परफॉर्मेंस एनालिसिस निकालना है तो आपको ये देखना है कि फिफ्टीन थाउजेंड के प्रॉफिट में डिवीजन वन का कितना प्रॉफिट है और डिवीजन टू का कितना प्रॉफिट है। यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस एनालिसिस करना पड़ेगा। तो अगर आपका चैप्टर हो गया है तो आपको आराम से समझ में आ रहा होगा, नहीं हो रहा है तो आपको जब आगे आएगा तो आपको समझ में आ जाएगा ये परफॉर्मेंस एनालिसिस। वहाँ पे आर ओ आई है, आर आई है, ई वी ए है आपका ना, वो फाइनेंशियल है, और फिर नॉन फाइनेंशियल में बैलेंस स्कोर कार्ड है, बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल है आपका, ट्रिपल बॉटम है, वो सब आपको नॉन फाइनेंशियल में देखने पड़ेंगे, ठीक है। अब अगर ये बोलता है कि नहीं भाई मुझे तो परफॉर्मेंस एनालिसिस करना है, मुझे पता करना है कि मेरे डिवीजन वन का कितना प्रॉफिट है, डिवीजन टू का कितना प्रॉफिट है, वो तो उसके लिए फ्रेंड्स आप जरा निकालिए मेरा page number six point one, six point one पे मैंने आपको दिया हुआ है, थ्योरी दिया हुआ है मीनिंग ऑफ ट्रांसफर प्राइस। जरा देखिए page number six point one पे मैंने आपको दिया है meaning of transfer price. It is an internal price between one division to others. It is an internal price between one division to others on the basis of mutual understanding. It is an internal price between one division to others on the basis of mutual understanding. But this method is only applicable if the divisions are independent, separate cost center, separate profit centers and et cetera. ये डिसेंट्रलाइज होने चाहिए, मतलब इंडिविजुअल जो आपका जो डिवीजन है वो अपने लिए रेस्पॉन्सिबल होना चाहिए। जो इंडिविजुअल डिवीजन है आपका वो क्या होना चाहिए, वो अपने लिए रेस्पॉन्सिबल होना चाहिए। मतलब divisional manager is responsible for his own activity. यहाँ पे आपको इंडिपेंडेंट होना चाहिए, separate profit centre, separate cost centre, decentralise, separate होना चाहिए, तब जाके आपका ये निकलेगा। अब आपको निकालना है प्रॉफिट कि भाई ठीक है इसका कॉस्ट कितना है थर्टी थाउजेंड। तो पहले ये बोलता है कि भाई सपोज थर्टी थाउजेंड है और मेरे को प्रॉफिट चाहिए, suppose I want a profit of ten percent on cost. What is your cost? Thirty thousand. What is your profit? Three thousand. आपका मिल के वैल्यू क्या हो जाएगा, is a thirty three thousand. मिल के वैल्यू क्या हो जाएगा, थर्टी थ्री थाउजेंड। ओके, ये इसको थर्टी थ्री में ट्रांसफर करेगा, इसका मतलब profit of this division will be three thousand, profit of this division will be three thousand. फिर कॉस्ट आपका हो जाएगा थर्टी थ्री प्लस थर्टी का प्रॉफिट, it means कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री और सेवेंटी फाइव में अगर ये बिक रहा है it means seventy five thousand minus sixty three, twelve thousand rupees इस डिवीजन का प्रॉफिट हो जाएगा। तो आप परफॉर्मेंस एनालाइज कर सकते हैं कि भाई कौन सा डिवीजन कितना कमा रहा है, किसका कितना आर ओ आई है। आर ओ आई के टाइम पे मैंने आपको, अगर आपने अटेंड किया है तो ठीक है, नहीं तो आप, आपको आगे आएगा। R O I means controllable profit divided by controllable आपके जो भी एसेट्स है करके ना, उसके ऊपर आपको आएगा। आर आई आपका है रेजिडुअल इनकम के लिए, ठीक है। तो यहां तक आपको क्लियर हुआ कि नहीं। या कभी कभी ये बोलता है कि नहीं सपोज मेरा इन्वेस्टमेंट है सपोज से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, ये डिवीजन में मेरा इन्वेस्टमेंट है fifty thousand and I want R O I, R O I return on investment, I want ten percent. इसका मतलब थर्टी थाउजेंड आपका कॉस्ट है, ये वाला कॉस्ट आपका थर्टी थाउजेंड हो गया, फाइव थाउजेंड आपका प्रॉफिट है, इसका मतलब ये क्या हो गया आपका थर्टी फाइव थाउजेंड। तो ये डिवीजन का प्रॉफिट क्या हो जाएगा फाइव, और इसके लिए कॉस्ट क्या हो जाएगा thirty five, thirty five plus thirty मिलके आपका कॉस्ट हो जाएगा सिक्सटी फाइव, और बिक रहा है कितने में सेवेंटी फाइव, तो प्रॉफिट इस डिवीजन का कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड। कभी कभी ये लोग बोलते हैं कि नहीं, I want R O I ten percent but after tax, I want R O I ten percent, I want R O I ten percent but after tax. And suppose आपका टैक्स रेट है, सपोज आपका टैक्स रेट है फिफ्टी परसेंट, इसका मतलब आपको कमाना पड़ेगा ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि आप ट्वेंटी परसेंट कमाएंगे उसमें से आपका टैक्स निकल जाएगा टेन परसेंट, आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स क्या मिलेगा टेन परसेंट। तो टेन कमाने के लिए आपको कितना करना पड़ेगा twenty percent. Are you are you following और not following friends, बोलो। ओके, कभी कभी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे अगर आपका कोई भी प्राइस स्टैंडर्ड पे हो सकता है, वेरिएबल कॉस्ट पे हो सकता है, कभी कभी मार्केट वैल्यू पे हो सकता है। ये बोलेगा कि भाई आप बटर का मार्केट वैल्यू निकाल लो और जो मार्केट वैल्यू हो वो मुझे दे दो। कभी कभी क्या रहता है, ये बोलता है कि देखो मेरा कॉस्ट कितना लगा है थर्टी थाउजेंड, आपका कॉस्ट कितना लगा है थर्टी थाउजेंड, हमने मिला के कस्टमर से कितना कमाया है फिफ्टीन थाउजेंड। तो total cost plus share profit में भी हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। Total cost plus share profit, it means इसको हम किस में डिवाइड कर लेंगे thirty thousand is to thirty thousand, thirty thousand is to thirty thousand में हम इसको डिवाइड कर लेंगे, तो आपका total cost plus share profit हो जाएगा। वो डिपेंड करेगा, राइट। तो ट्रांसफर प्राइसिंग है या ट्रांसफर प्राइसिंग, या तो मेथड ऑफ ट्रांसफर प्राइसिंग आपको दे रखा है, नहीं दे रखा है तो आपको लॉजिकली सोचना पड़ेगा। लॉजिकली सोचने के बाद आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। Are you following? तो एक बार मैं वापस से आपको रिपीट करता हूं, it is an internal price, it is an internal price between one division to others, it is an internal price between one division to others on the basis of mutual understanding, on the basis of mutual understanding. But this method is only applicable, but this method is only applicable if divisions are individual, independent, separate profit center, separate cost centers, et cetera. Decentralize होना चाहिए। अब मेथड्स ऑफ ट्रांसफर प्राइसिंग में जो मैंने आपको बताया था, एक आपका हो सकता है total cost plus opportunity cost. मैं आपको एक एक करके ये सब समझाता हूँ। Total cost plus R O I, total cost plus R O I with tax adjustment, relevant cost concept basis, market value, total cost plus share profit, variable cost plus contribution और any other method as per mutual understanding. तो पहला मैं आपको लेके चलता हूं मेथड वन, आप लिखिए जरा ना friends, this is your Method one, method one है आपका total cost plus opportunity cost, total cost plus opportunity cost. पहला आपका क्या हो जाएगा friends, total cost plus opportunity cost. Okay, अब अगर आपको याद हो, मैं आपको डिसीजन मेकिंग में कराया था एप्लीकेशन ऑफ लिमिटिंग फैक्टर, बराबर। मैं वापस से एक बार आपको रिवाइज करवा देता हूँ। Steps for solving the sum. Step number one, statement showing contribution per unit per hour, rank for production. आपने डिसीजन मेकिंग किया होगा, वहां पे आपको ये याद आया होगा, है ना। Statement showing production plan for maximum profit, statement showing analysis of profit and loss. मेरे पास फॉर एग्जांपल दो प्रोडक्ट हैं, product A and B. Selling price A का है हंड्रेड, बी का है हंड्रेड, वेरिएबल प्राइस है ए का सिक्सटी एंड बी का फोर्टी, तो मुझे कंट्रीब्यूशन आ रहा है फोर्टी एंड सिक्सटी। अगर कुछ नहीं है तो मैं कौन सा प्रोडक्ट पहले बनाऊंगा, मैं प्रोडक्ट बनाऊंगा पहले B, because B is giving me the maximum contribution per unit. लेकिन कभी कभी क्या होता है, ए को बनाने में मेरे को टू आवर्स लग रहे हैं, बी को बनाने में मेरे को फोर आवर्स लग रहे हैं। मेरे पास maximum twenty thousand hours available है, मैक्सिमम डिमांड मेरा ए का फाइव थाउजेंड है और बी का टेन थाउजेंड है, बराबर। मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपने डिसीजन मेकिंग का टॉपिक कर लिया है। उसके बाद अपन तो पहला अपन क्या करेंगे, statement showing contribution per unit per hour and rank for production. तो सॉल्यूशन के लिए आपके पास सॉफ्ट कॉपी होना चाहिए, सॉफ्ट कॉपी नहीं तो हार्ड कॉपी होना चाहिए, नहीं है तो आप मेरे से मांगिए, मैं आपको दे दूंगा। Statement showing contribution per unit per hour, rank for production, selling price A and B, variable price sixty forty, contribution forty sixty, hours per unit two and four, contribution twenty and fifteen, rank for production one and two. Statement showing production plan for maximum profit, आपके पास मैक्सिमम आवर्स अवेलेबल है twenty thousand, product A and B. पहले अपन प्रोडक्ट ए बनाएंगे, ए की डिमांड है five thousand into two ten thousand, आपके पास बैलेंस बचेगा टेन थाउजेंड। फिर हम बी बनाएंगे और बी का two thousand five hundred unit because one unit of B is required four hour. Statement showing analysis of profit and loss, A five thousand into forty two lakhs rupees का contribution, B two thousand five hundred into sixty one fifty का contribution three fifty, fix cost zero and profit आपका थ्री फिफ्टी। अभी इसी चीज को लेके इसी चीज को लेके मैं आपको एकदम डिटेल में लेके चलता हूँ, एकदम अच्छे से आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये सेम सम अभी तक तीन से चार बार एग्जाम में आया हुआ है, सेम क्वेश्चन तीन से चार बार CA FINAL कॉस्टिंग में पूछा हुआ है। ओके, एक एक पॉइंट को आप जरा ध्यान रखिए कैसे हम लोग करेंगे। This is your question number one.
and page number six point two. Question number one, page number six point two. Division A is a profit center. Please underline that division A is a profit center. Please underline that. Please underline that division A is a profit center. Please underline that. Division A is a profit center which produces three products X, Y and Z. Each product has a external market. Division है आपका डिवीजन A, और डिवीजन A आपका क्या है? प्रॉफिट सेंटर है। इसका मतलब he is concern with his own, अपने डिवीजन के लिए वो रेस्पॉन्सिबल है, और वो तीन प्रोडक्ट बनाता है, it means X, Y and Z. उसको अपने डिवीजन के प्रॉफिट से मतलब है, उसको कंपनी से कोई लेना देना नहीं। इसी को हम सब ऑप्टिमाइजेशन बोलते थे, आ, बोलेंगे अगर अपने चैप्टर परफॉर्मेंस एनालिसिस में अगर अपन करेंगे इसको, परफॉर्मेंस एनालिसिस में इसको हम बोलेंगे सब ऑप्टिमाइजेशन, बराबर। डिवीजन ए तीन प्रोडक्ट बनाता है एक्स वाई एंड जेड, तीन प्रोडक्ट बनाता है X Y and Z. Division A is a profit center which produces three products X, Y and Z. Each product has an external market. इसका मतलब ये बाहर ये तीनों प्रोडक्ट को सेल कर सकता है। Product X Y Z, external market price forty eight, forty six and forty. Variable cost of the production is thirty three, twenty four, twenty eight. Labour hours required is three, four and two. Product Y can be transferred to division B. अब इसके अलावा मतलब आउटसाइड सेल के अलावा हम लोग इसको इंटरनल ट्रांसफर भी कर सकते हैं, इंटरनल ट्रांसफर भी कर सकते हैं। हमारा एक डिवीजन है, हमारा एक डिवीजन है बी, और बी बोलता है कि भाई मेरे को कौन सा प्रोडक्ट चाहिए, मेरे को प्रोडक्ट चाहिए Y. Product Y can be transfer to division B, but the maximum quantity that might be required for the transfer is three hundred units. उसको क्या चाहिए? three hundred units of Y. The maximum external sales, maximum external sales X Y Z का मैक्सिमम सेल्स है eight hundred units, ये बाहर का सेल है five hundred units and three hundred units, बराबर। Instead of receiving transfer of product Y, division A, division B could buy the similar product in the open market at slightly price of forty-five. अगर ये बाहर से खरीदता है, ये अगर यूनिट को Y की यूनिट को बाहर से खरीदता है तो उसको क्या प्राइस देना पड़ेगा? उसको forty-five rupees का प्राइस देना पड़ेगा। What should be the transfer price be for each unit of three hundred units of Y if the total hours available three eight double zero and five thousand six hundred?
Three eight double zero hours available है, फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब देखो अगर अपन एक्स वाई जेड बनाते हैं, एक्स को बनाने में थ्री यूनिट्स लगते हैं, it means twenty four hundred hours चाहिए। वाई को बनाने में four, it means two thousand चाहिए, और जेड को बनाने में two, it means six hundred चाहिए। आपका टोटल आवर्स हो गए two four double zero plus two thousand plus six hundred is five thousand hours आपको चाहिए। अपने को फाइव थाउजेंड आवर्स चाहिए, लेकिन हमारे पास आवर्स कितने अवेलेबल हैं? पहला पार्ट अपन ले लेते हैं थ्री एट डबल जीरो। तो प्रॉब्लम क्या हो गया? प्रॉब्लम हो गया लिमिटिंग फैक्टर। भैया हम तो हमारे एक्सटर्नल मार्केट के लिए प्रोडक्ट नहीं बना पा रहे हैं, हम तेरे को अलग से कहाँ से दे दें, हम तेरे को अलग से वाई वाई हम तेरे को कैसे बना के दें, हमारा तो खुद का सेल बाहर का नहीं हो रहा है। तो डिवीजन बी बोल रहा है भाई देख ऐसा है कि तेरे को कंपलसरी तो नहीं है कि तेरे को ट्रांसफर करना ही पड़ेगा, आउटसाइडर को सेल करना ही पड़ेगा, कंपलसरी तो नहीं है ना। तू ऐसा कर कि इन लोग को सेल मत कर और जो लॉस होगा वो मैं दूंगा तेरे को। जैसे सपोज अगर मेरे पास तीन बैच चलते हैं, ये मेरा बैच वन, ये मेरा बैच टू और ये मेरा बैच थ्री, मेरे तीन बैच चलते हैं। This is on weekend, Saturday and Sunday. मेरे तीन बैच चलते हैं, एक सैटरडे संडे। एक मेरा चलता है एट टू ट्वेल्व, एक मेरा चलता है ट्वेल्व टू फोर और एक मेरा चलता है फोर टू एट। ये तीन बैचेस मेरे चल रहे हैं, ये मेरे तीन बैचेस मेरे चल रहे हैं। अब आप मेरे को बोलते हो कि sir I want a home tuition, आप ये छोड़ के और आप मुझे पढ़ाइए करके ना, आप मेरे को इंडिविजुअल पढ़ाइए, तो मैं आपसे कैसे प्राइसिंग चार्ज करूंगा? हम लोग तो बहुत फेमस है होम ट्यूशन में, जो बहुत पैसे वाले बच्चे होते हैं वो हमको अपने घर पे बुलाते हैं पढ़ाने के लिए, जाते हैं उनको पढ़ा के आते हैं, इंडिविजुअली वो लोग पढ़ते हैं करके। They don't to come in the classes या they don't they are not comfortable with the video lecture, तो वो हम लोग को बुलाते हैं, हमको बुलाते हैं तो हम लोग जाते हैं वहाँ पे उनके घर पे। अब अगर आप मेरे को बोलते हो कि सर ये एक बैच छोड़ दो और बैच को छोड़ के आप मुझे पढ़ाइए, तो मैं आपसे कैसे प्राइस चार्ज करूंगा, मैं आपसे कैसे प्राइस चार्ज करूंगा, बराबर। तो एक तो मेरा वेरिएबल कॉस्ट, जो भी मेरा बुक का कॉस्ट रहेगा वो मैं आपसे चार्ज करूंगा, बराबर। और एक मैं बोलूंगा कि भाई इसमें से ती कौन सा बैच में कट करूं, तो आप बोलो सर जिसमें सबसे कम आपको प्रॉफिट होता है वो बैच आप कैंसिल कर दो। सपोज मेरे को बैच एट टू ट्वेल्व में सबसे कम बच्चे मिलते हैं, सैटरडे संडे बच्चे नहीं उठ पाते, वो मेरे को सबसे कम बच्चे मिलते हैं, तो उस बैच को कट करने से जो मेरे को अपॉर्चुनिटी लॉस होगा वो अपॉर्चुनिटी लॉस बुक का कॉस्ट अपॉर्चुनिटी, ये मेरा क्या हो जाएगा, ट्रांसफर प्राइस, और इसको क्या बोलेंगे, सेलिंग प्राइस। तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं बोला मेरा बैच कट हो जाएगा, कट होने से जो मुझे लॉस हुआ वो मुझे दे दे, प्लस मेरा जो बुक का कॉस्ट है वो मुझे दे दे, तो मेरा जो बचेगा that is my profit. तो वही चीज है कि ये बोल रहा है कि भाई आपके पास एक्स वाई जेड तीन प्रोडक्ट है ना, उनमें से जहां पे सबसे कम आपको प्रॉफिट आ रहा है, जहां पे आपको सबसे कम लॉस आ रहा है, वो जहां पे आपको सबसे कम प्रॉफिट आ रहा है वो आप कट कर दो, बराबर, और वो प्रॉफिट प्लस आपका जो भी बनाने का कॉस्ट है वो मेरे से ले लो। अब इसके लिए आपको याद हो तो बोलो स्टेप नंबर वन अपन क्या करते थे लिमिटिंग फैक्टर में, step number one statement showing contribution per unit per hour rank for production. देखिए जरा कैसे निकालेंगे। इसका मतलब यहाँ पे आपको ट्रांसफर प्राइस not given है, आपको ट्रांसफर प्राइसिंग नहीं दे रखा है, लेकिन आपको मालूम है कि आपको अपनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट प्लस बनाने की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट इक्वल टू आपका क्या होगा, ट्रांसफर प्राइस। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कैसे निकालेंगे वो जरा आप देख लीजिए। This is your page number six point two पे दे रखा है friends solution. Step number one, statement showing contribution per unit per hour and rank for production. Statement showing contribution per unit per hour and rank for production. कौन कौन से प्रोडक्ट्स हैं फ्रेंड्स अपने पास? Product X, Y and Z. What is the selling price per unit? forty-eight, forty-six, forty. What is the variable price per unit? thirty-three, twenty-four and twenty-eight. What is the contribution per unit? Okay, forty-eight minus thirty-three, fifteen, forty-six minus twenty-four, twenty-two, forty minus twenty-eight, twelve, divided by hours per unit. What are the hours? Is three, four and two. three, four and two. Contribution per hour five, five point five six, rank for production one two and three. आपका रैंक फॉर प्रोडक्शन हो जाएगा वन टू एंड थ्री। ये आपको याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है फ्रेंड्स? कैसे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हम लोग निकालेंगे, कैसे हम लोग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालेंगे वो जरा आप समझ लीजिए। क्या बोल रहा है फ्रेंड्स आपसे। Step number one, this is your statement showing contribution per unit per hour rank for production, selling price forty eight, forty six, forty, variable price thirty three, twenty four, contribution fifteen, twenty two, twelve, hours per unit three, four and two, contribution per hour five, five point five six and rank for production one, two and three. पहले हम क्या बनाएंगे, पहले हम बनाएंगे Z, उसके बाद हम क्या बनाएंगे, उसके बाद Y और उसके बाद हम क्या बनाएंगे X। Okay, आपको याद आ रहा है स्टेप नंबर टू अपन क्या करते थे? It means this is your step number two, it means statement statement showing statement showing production plan, statement showing production plan for maximum profit, statement showing production plan for maximum profit. सबसे पहले आपका hours available, then products, units, hours per unit, total and balance hours. कितने टोटल आवर्स अवेलेबल हैं? थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड सबसे पहले। ओके, आप सबसे पहले कौन सा प्रोडक्ट बनाएंगे? जेड। जेड का मैक्सिमम डिमांड कितना है? जेड का मैक्सिमम डिमांड है थ्री हंड्रेड यूनिट्स। ओके, और एक जेड को बनाने में कितना टाइम लगता है? Is a two hours. इतने से आपके कितने आवर्स गए? Six hundred. आपके पास बैलेंस क्या बचेगा? Three eight double zero minus six hundred and आपके पास बैलेंस बचेगा थ्री टू डबल जीरो।
अब आप क्या बनाएंगे, अब आप बनाएंगे Y। Y की एक यूनिट को बनाने में कितना टाइम चाहिए, फोर आवर्स। Y का डिमांड क्या है, Y का डिमांड है five hundred. It means five hundred into four, this comes to two thousand, two thousand and this comes to twelve hundred, twelve hundred, twelve hundred. ये आपका X। एक X की यूनिट को बनाने में आपको कितना टाइम लगता है, X की यूनिट को बनाने में आपको लगते हैं three hours. It means you can produce only four hundred units. सही है फ्रेंड्स। इसका मतलब आपका जो डिमांड है, आपका जो डिमांड है X का वो है एट हंड्रेड यूनिट्स, लेकिन हम बना पा रहे हैं ओनली फोर हंड्रेड यूनिट्स। उसका डिमांड है एट हंड्रेड, लेकिन हम लोग बना पा रहे हैं ओनली फोर हंड्रेड। तो भाई हमारा तो खुद का ही नहीं बन पा रहा है, हम आपको कहाँ से बना के दें, बराबर, नो प्रॉब्लम। तो ये क्या बोल रहा है कि भाई मेरे को Y चाहिए, कितना Y चाहिए मेरे को, मेरे को Y चाहिए थ्री हंड्रेड यूनिट्स, और एक Y को बनाने में कितना, four, it means twelve hundred hours मेरे को लगेंगे। तो ये क्या बोल रहा है कि ठीक है आप X को कट कर दो, क्योंकि X आपको क्या दे रहा है, लीस्ट प्रॉफिट। इसका मतलब अगर आप X की चार सौ यूनिट कट कर देते हो और एक यूनिट पर थ्री आवर्स, इसका मतलब ट्वेल्व हंड्रेड आवर्स आपको सेव हो जाएंगे। जब ये ट्वेल्व हंड्रेड आवर्स आपको सेव होंगे उसमें आप मेरा Y बना देना। अब आपको जो चार सौ यूनिट पर लॉस हो रहा है, जो आपको X पे चार सौ यूनिट पर लॉस हो रहा है, वो लॉस में आपको भर के दे दूंगा, वो लॉस में आपको भर के दे दूंगा, तो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है ना भाई। आपने मुझे Y को बनाने में, तीन सौ यूनिट को बनाने में, एक Y को बनाने में चार घंटे लगते, तो मुझे कितने आवर्स लगेंगे, बारह सौ, बराबर। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि भाई आपको लीस्ट, सबसे लीस्ट जो प्रॉफिट आ रहा है आपको किस पे आ रहा है, X पे। आपका X क्या आ रहा है, रैंक थ्री आ रहा है। आपका X क्या आ रहा है, आपका आ रहा है X rank three, उसको कट कर दीजिए आप, रैंक थ्री पे X जो आ रहा है उसको कट कर दीजिए, राइट, और वो बना के मुझे <clears throat> दे दीजिए। Are you following not? वो बना के आप मुझे दे दीजिए, आपका जो लॉस होगा वो मैं आपको दे दूंगा। सही है सोनो फ्रेंड। तो ये सबसे पहले आप जरा देखिए कि कैसे इसको अपन करेंगे। ओके, अब आप आ जाइए statement showing, step number three, this is your step number three, statement showing transfer price Statement showing transfer price per unit of Y, statement showing transfer price per unit of Y. सबसे पहले total hours for Y, Y की तीन सौ यूनिट अपने को बनानी है, थ्री हंड्रेड इंटू फोर, आपको कितना टाइम लगेगा, is a twelve hundred hours. आपको कितना टाइम लगेगा, ट्वेल्व हंड्रेड आवर्स। ओके, तो cut down cut down X, why? Because minimum contribution per hour, because minimum contribution per hour. तो हम लोग कितनी यूनिट्स कट करेंगे, it means we can cut we can cut four hundred units and three hours per unit is twelve hundred hours. Okay, now opportunity cost, opportunity cost of X, एक यूनिट को फोर हंड्रेड यूनिट्स, एक पे आपका कंट्रीब्यूशन क्या आ रहा था, आपको कंट्रीब्यूशन आ रहा था फिफ्टीन रुपीज़ पर यूनिट, तो आपका fifteen rupees per unit, it means आपका कितना गया, सिक्स थाउजेंड गया। एक तो ये आपको लॉस हो गया। और Y को बनाने का cost, it means three hundred units of Y, एक Y को बनाने में हमको कितना कॉस्ट आ रहा है, हमको एक Y को बनाने में ट्वेंटी फोर रुपीज़ का कॉस्ट है, तो ये twenty four, it means three hundred into twenty four, seven thousand two hundred, it means six thousand seven two double zero thirteen two hundred and divided by three hundred units, आपका ट्रांसफर प्राइस आ जाएगा per unit thirteen two hundred divided by three hundred is forty four. अगर ये फोर्टी फोर में ट्रांसफर करता है, अगर ये फोर्टी फोर में ट्रांसफर करता है, अगर ये फोर्टी फोर में ट्रांसफर करता है तो इसको कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये फोर्टी फोर में ट्रांसफर करता है तो डिवीजन डिवीजन ए को कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उसको तो अपना अपॉर्चुनिटी मिल ही गया करके ना। और वाई को वाई को ये प्रोडक्ट कितने में मिल रहा है बाहर, वाई को ये प्रोडक्ट मिल रहा है फोर्टी फाइव में, तो फोर्टी फोर और फोर्टी फाइव के बीच में ये कुछ भी अपने को दे सकता है। तो मिनिमम आपका जो ट्रांसफर प्राइस रहेगा वो आपका क्या रहेगा, फोर्टी फोर। सही है सुनो, मिनिमम आपका जो ट्रांसफर प्राइसिंग रहेगा वो आपका क्या रहेगा, forty. What should be the transfer price for to be three hundred units of Y if the total labour hours available? Minimum transfer price रहेगा फोर्टी फोर। फोर्टी फोर से कम में ये नहीं देगा, ओके। और ये फोर्टी फोर और फोर्टी फाइव के बीच में कोई भी प्राइस है तो ये ले सकता है, क्योंकि इसको आउटसाइड मार्केट में कितने में मिल रहा है, फोर्टी फाइव में मिल रहा है, इसका खुद का कितना आ रहा है, फोर्टी फोर आ रहा है, खत्म।
बोलो या सुनो फ्रेंड्स, आपको परफेक्टली क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है, आप बताइए। फोर्टी फोर रुपीज आपका क्या हो जाएगा, is a minimum transfer price. अब सेकंड सिचुएशन ये बोल रहा है कि भाई मेरे पास सपोज आवर्स अवेलेबल है, मेरे पास five thousand and six hundred, मेरे पास टोटल जो आवर्स अवेलेबल है फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो नो प्रॉब्लम, हम स्टेप नंबर फोर बना लेंगे। क्या बनाएंगे, Step number four, statement statement showing statement showing production plan. दूसरा प्लान अपन बना लेंगे, statement showing production plan for for maximum profit, statement showing production plan for maximum profit. पहला है आपका hours available, products, units, hours per unit, total and balance hours. Hours available, hours available कितना है अपना five thousand six hundred. Hours available आपका क्या है five thousand six hundred. First preference Z, Z की कितनी यूनिट्स हैं three hundred, three hundred into two is six hundred, so five six double zero minus six hundred आपका बैलेंस आएगा फाइव थाउजेंड। फिर आप क्या बना सकते हैं जेड, जेड बनाने के बाद आपको वाई, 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 वाई की कितनी यूनिट्स है आपकी पाँच सौ यूनिट है। वन वाई को बनाने में four hours, it means two thousand, ये आपका टू थाउजेंड। आपके पास बैलेंस कितना बचेगा is three thousand. फिर आप क्या बनाएंगे X, X eight hundred units into three, this comes to two four double zero minus two four double zero और आपके पास बैलेंस क्या बचेगा सिक्स हंड्रेड। आपके पास बैलेंस क्या बचेगा, आपके पास बैलेंस बचेगा सिक्स हंड्रेड आवर्स। आपके पास बैलेंस क्या बचेगा, आपके पास बैलेंस बचेगा सिक्स हंड्रेड आवर्स।
बोलो यस और नो। आपके पास बैलेंस क्या बचेगा? आपके पास बैलेंस बचेगा सिक्स हंड्रेड आवर्स। अब आपको जरा ध्यान देना है, अब आपको बनाना क्या है, आपको y बनाना है। Y की कितनी यूनिट्स हैं? Three hundred and three hundred into एक y को बनाने में फोर आवर्स लगते हैं, it means twelve hundred. Twelve hundred में से सिक्स हंड्रेड तो आपके पास है टाइम, तो आपको बस सिक्स हंड्रेड आवर्स ही चाहिए। तो सिक्स हंड्रेड के लिए you can cut only two hundred units of two hundred units of X. अगर आपको टू हंड्रेड यूनिट्स अगर आप कट कर देते हो तो आपको सिक्स हंड्रेड आवर्स अवेलेबल है, सिक्स हंड्रेड आपका कट होके आ जाएगा, बारह सौ बारह सौ में अपन वाई बना के दे देंगे, ठीक है। तो step number five, step number five, statement showing transfer price per unit of Y. Now total hours required for Y, total hours required for Y is is three hundred into four, three hundred into four, twelve hundred. Total hours required for Y three hundred into four. Okay, now balance hours हमारे पास अवेलेबल है, balance hours six hundred, right. तो शॉर्टेज है अपने पास, अपने को शॉर्टेज रहेगा कितने का, सिक्स हंड्रेड। शॉर्टफॉल बोल सकते हैं, शॉर्टेज बोल सकते हैं। मतलब हमको टोटल आवर्स कितने चाहिए, हमको टोटल आवर्स चाहिए, हमको टोटल आवर्स कितने चाहिए, three hundred into four, twelve hundred. Twelve hundred में अपना बन जाएगा। हमारे पास आवर्स है सिक्स हंड्रेड, तो हमको शॉर्टफॉल कितना हो रहा है, it means this is your shortfall and shortfall is six hundred. अब एक यूनिट को बनाने में, बराबर, अब हमको क्या कट करना पड़ेगा, X, because minimum contribution per hour. तो इसकी कितनी यूनिट्स हम लोग कट कर दे, it is two hundred units into three, two hundred into three is six hundred and ये खेल खत्म। सही है sir. So opportunity cost, opportunity cost of X two hundred units, एक यूनिट को बनाने में कितना लगता है, फिफ्टीन रुपीज, it means कितना हो गया आपका three thousand. And then variable cost, variable cost of three hundred units of Y is twenty four के हिसाब से seven thousand two hundred. It means three thousand plus seven two double zero is ten thousand two hundred divided by three hundred units, right. आपका ट्रांसफर प्राइस मिनिमम हो जाएगा ten thousand two hundred divided by three hundred is thirty four. अब आप मुझे बताइए friends, is this perfectly clear और not to you? Total hours required आपको कितने हो गए, ट्वेल्व हंड्रेड, उसमें से बैलेंस, और ये सब आपको सॉल्यूशन में दे रखा है आपका page number six point three पे। फोर टाइम्स ये क्वेश्चन आया है, थ्री टाइम्स मैंने कवर किया नोट्स में। एक बार मैं आपको करा देता हूँ, इसी स्टेप पे आपके पास सॉल्यूशन बुक है, आप सेम फॉलो करिए और आपका दो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। Question number two page number six point three ये आपका हो जाएगा, सॉल्व करके मैंने दिया है। Question number two, question number two page number six point three आपका हो जाएगा, और question number three, question number three and page number six point five आपका हो जाएगा, page number six point five आपका हो जाएगा। सही है सुना फ्रेंड्स, आपको परफेक्टली क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है? मीन्स आपको टोटल टोटल आवर्स आपको, इसका मतलब यहाँ पे ना आपको दे नहीं रखा है, आपको ये नहीं बताया था उसने कि आपको कौन सा मेथड यूज करना है, राइट। कभी कभी नाइन्टी परसेंट केसेस में आपको बोलेगा कि भाई आपको कौन सा मेथड यूज करना है। यहाँ पे इसने बोला नहीं है, यहाँ पे इसने बोला नहीं है कि कौन सा मेथड आपको यूज करना है, यहाँ पे इसने बोला नहीं है कि कौन सा मेथड आपको यूज करना है। तो हम लोगों ने आइडिया लगाया वो लिमिटिंग फैक्टर वाला। तो इसके लिए आपको डिसीजन मेकिंग भी बहुत अच्छे से एकदम क्लियरली आना ही चाहिए, तभी जाके आप ये काम कर पाएंगे। सही है सोना फ्रेंड्स, ओके। तो हमको टोटल आवर्स कितने चाहिए, हमको टोटल आवर्स चाहिए कितने, वन थाउजेंड टू हंड्रेड। हमारे पास बैलेंस कितने आवर्स हैं, हमारे पास सिक्स हंड्रेड थे, तो हमारे पास शॉर्टफॉल कितना आ गया, हमारे पास सिक्स हंड्रेड आ गया। हम किसको कट करें, क्योंकि सबसे लीस्ट जो कंट्रीब्यूशन है वो कौन दे रहा है, एक्स। कभी कभी ऐसा भी हो सकता है हमको इतने आवर्स चाहिए कि एक्स पूरा कट करने के बाद भी नहीं हो रहा है अपना काम, तो अपन को वाई भी कट करना पड़ेगा, क्योंकि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो सामने वाला अपने को दे रहा है ना, तो अपने को कोई दिक्कत नहीं है। तो टोटल आवर्स हमको कितना चाहिए, टोटल आवर्स हमको चाहिए one thousand two hundred, balance hours हमारे पास सिक्स हंड्रेड है, शॉर्टेज आएगा सिक्स हंड्रेड और ये two hundred, opportunity cost three thousand, variable cost ये और ये आपका टोटल एंड ये आपका ट्रांसफर प्राइस।
Say friends, perfectly clear हो। अब इसके बेस पे आपको करने हैं question number two page number six point three, question number three page number six point exactly same है। सॉल्यूशन, फॉर्मेट, डिसीजन मेकिंग आपको पूरा याद हो जाएगा, पूरा रिवाइज हो जाएगा। Limiting factor, statement showing contribution per unit, per hour, rank for production, then you prepare the production plan and then final answer. Are you following or not friends? बताइए आप मुझे, परफेक्टली क्लियर और not. Twelve percent आपका कौन सा है? ट्वेल्व परसेंट आपका आफ्टर टैक्स है, सही है sir no friends? Twenty three point six.